नमस्कार, मैं SavitaShekhawat, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं chocolate. ये chocolate खाने में टेस्टी होने के साथ साथ आप इसको घर पर एकदम आसान तरीके से बना सकते हैं। chocolate बनाने में केवल पाँच मिनट का समय लगता है और बहुत सारी chocolate बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। chocolate बनाने के लिए सबसे पहले हम एक ऐसे बड़ा बर्तन ले लेंगे और उसके अंदर रखेंगे हम छलनी। आप इसकी जगह पे आटा छानने वाली छलनी भी ले सकते हैं। इसमें क्या-क्या सामान लगेगा उसकी मात्रा मैं आपको साथ-साथ बताती रहूंगी। ये हमने आधा कप शक्कर पाउडर लिया है, इसको हमने घर पे ही मिक्सर ग्राइंडर में डालकर पीस लिया है। ये देखिए पूरा आधा कप ले लिया है। इसको हम छलनी में डाल लेंगे। एक चौथाई कप इसमें हमने लिया है मिल्क पाउडर। टेबल स्पून से नापे तो ये चार टेबल स्पून के बराबर मिल्क पाउडर है। cocoa powder लिया हमने छह टेबल स्पून। ये किसी भी मॉल या फिर किराना स्टोर पे बड़ी आसानी से मिल जाता है। इसको भी इसके अंदर डाल लेंगे और पूरे सामान को हम अच्छे से छान लेंगे ताकि इसके अंदर जो मोटे कण हो वो निकल जाएं। इसके अंदर थोड़े से शक्कर के दाने हैं तो इसको हम हटा देते हैं और इसको हम पहले सूखा ही मिक्स कर लेंगे ताकि बाद में कोई दिक्कत ना हो। तो ये मिक्स हो गया है। बटर लिया है हमने 75 ग्राम के आसपास। अगर इसको कप से नापे तो ये आधा कप बटर है। जितनी हमने शक्कर की मात्रा ली थी उतना ही इसके अंदर हमने बटर लिया है। ये है chocolate बनाने के लिए सिलिकॉन का मोल्ड। ये भी आपको मॉल वगैरह में आसानी से मिल जाएगा या फिर आप इसको ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। तो चलिए chocolate बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक पतीले में पानी रख लिया है, एक गिलास, और ये हम एक बाउल ले लेंगे कांच का। ये हमने माइक्रोवेव का बाउल लिया है। अगर आप सिंपल कांच का लेते हैं तो वो चटक जाएगा क्योंकि गर्म होने के बाद कांच जो है वो चटक जाता है। अब इसके अंदर डालेंगे हम बटर। अगर आपके पास कांच का बाउल नहीं है तो आप कोई स्टील का ऐसा बर्तन ले ले कि जिसके अंदर मिश्रण जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए, तो उसमें भी ये बन जाता है। तो बटर हमारा एकदम मेल्ट हो गया है। अब इसके अंदर डालेंगे हम जो मिश्रण हमने तैयार करके रखा है वो थोड़ा-थोड़ा करके हम इसके अंदर डालेंगे और साथ-साथ इसको हम मिलाते रहेंगे। ऐसे थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और साथ ही साथ इसको पूरा अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसके अंदर लम्स ना बने। यहाँ पे गैस का फ्लेम हम या तो एकदम लो रखेंगे या फिर हम बंद कर देंगे जब तक हमारा मिश्रण मिलेगा। गैस का फ्लेम हम बंद रखेंगे। ऐसे ही हमने इसमें पूरा मिश्रण मिक्स कर लेना है।
अब हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसको हम ऐसे ही थोड़ी सी देर चलाएंगे क्योंकि ये बहुत गर्म है, इसी में ये तैयार हो जाएगा। मिश्रण को हमने एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए तैयार हो गया है। तो अब इसको हम मोल्ड में भरेंगे। चम्मच की सहायता से इसको ऐसे थोड़ा-थोड़ा लेकर हम मोल्ड के अंदर भर लेंगे। अगर आप इस मिश्रण को थोड़ा सा पतला रखेंगे तो आपकी बहुत ही क्रंची chocolate तैयार होगी। हमने ये थोड़ा सा गाढ़ा किया है, इससे हमारी एकदम सॉफ्ट वाली जो है chocolate तैयार होंगी, जो खाने में बहुत ही अच्छी लगती हैं। तो पूरा मोल्ड हम ऐसे ही भर लेंगे। जैसा आपको इजी लगे आप उस तरह से मोल्ड को भर लें। पूरा मोल्ड भरने के बाद ये थोड़ा सा मिश्रण बचा था तो हमने कांच की कटोरी में भर लिया है। इसको हम अब दो घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे। ये देखिए दो घंटे के बाद ये कितना अच्छे से जम गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे और एक प्लेट में रखेंगे। इस मोल्ड का ये फायदा है कि इसमें chocolate जो है बड़ी आसानी से निकल आती है, बिल्कुल भी नहीं टूटती। ये देखिए कितनी आसानी से निकल रही है। तो पूरी chocolate हम निकाल लेंगे। अगर आपके पास इस तरह का मोल्ड नहीं है और आप उसको लेना नहीं चाहते हैं और आपको chocolate बनानी है तो आप इस मिश्रण को किसी भी प्लेट में बटर पेपर लगाकर उसको फैला दें और बाद में उसके आप पीस कट कर लें। इससे बहुत ही अच्छी chocolate तैयार हो जाएगी आपकी। ये हमने एक कांच की कटोरी वाला chocolate भी निकाल लिया है। ये देखिए इसको कट करके मैंने आपको दिखा दिया है, ये कितनी अच्छी बनी है और खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी है। और मैं आपको इसको तोड़कर दिखाती हूँ ये कितनी नरम और सॉफ्ट बनी है। ये देखिए एकदम टेस्टी सी chocolate बनी है। तो आप भी इस chocolate की टेस्टी सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, ये आपको भी बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। chocolate की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।